हेलो, मैं सरोज आ गया एक नया ई बाइक असेंबल वीडियो लेकर के। तो बने रहिए और स्टेप बाय स्टेप देखिए। अगर स्किप करते हैं तो पूरा वीडियो आप लोग समझ नहीं पाइएगा कहाँ कैसे क्या लगता है। तो चलिए देरी ना करते हुए।
cycle की बॉक्स को अनबॉक्स कर लेते हैं पहले और देख लेते हैं क्या क्या निकला है। क्या क्या निकलता है। पहले तो निकल गया एसेसरीज वाली बॉक्स, एक छोटी बड़ी वाली, उसके बाद निकल गई अपनी सीट पोस्ट, उसके बाद आपका मडगार्ड है और इसके साथ ऐसा करके कुछ निकलता नहीं है तो हम लोग cycle को जो है निकाल लेते हैं पहले। सबसे पहले cycle को हम लोग निकाल लेंगे, निकाल करके जो बॉक्स है उसको हटा लेंगे। फिर आप देख सकते हैं सामने इसका चक्का देखिए, चार इंच मोटा चक्का, बीस इंच व्हील हाइट के साइज़ में है। चलिए पहले सारा जितना कुछ भी रैपिंग वगैरह है सारा कुछ हम लोग खोल लेंगे, उसके बाद ही काम करेंगे तो काम करने में जो है हम लोगों को आसानी होगा। ये cycle जो है, cycle आपका मोटर आर्ट कंपनी की तरफ से डूडल, मॉडल नेम जो है डूडल है। ये डुअल डिस्क ब्रेक और सेवन स्पीड गियर के साथ आपका आता है। और सामने आपका सस्पेंशन जो है वो लॉकआउट सस्पेंशन है, आपको सामने आगे चल करके वीडियो में आपको दिख जाएगा। तो चलिए देरी ना करते हुए फटाफट रैपिंग सारा खोल लेते हैं और देखते हैं कि कैसे क्या कहाँ फिटिंग होगा। ये हम लोगों का डिस्प्ले इसका, ये जो है ये आपको हेडलाइट मिलेगा देखने के लिए, हेडलाइट रहेगा और जो संग में रहेगा रिफ्लेक्टर। तो ये जो एसेसरीज वाली बॉक्स निकला था अपना, तो इसके अंदर से क्या निकलता है हम लोग देख लेते हैं। इसके अंदर और तीन छोटा छोटा डब्बा आपको मिल जाएगा, डब्बा बोलिए या बॉक्स बोलिए। तो ये तीन बॉक्स के अंदर क्या रहता है, तो पहला बॉक्स के अंदर हम लोगों को मिला है चार्जर, जिससे हम लोग cycle को चार्ज करेंगे, बैटरी को। तो इसका अभी कोई यूज़ है नहीं तो हम लोग इसको रख देते हैं साइड पे। फिर आप दूसरी वाली बॉक्स पे देख लेंगे क्या निकलता है इस पर। इसके अंदर हम लोगों का निकलता है पैडल। पैडल जो है, पैडल भी हम लोगों का फोल्डेबल पैडल है। तो ये कहाँ से फोल्ड होगा, यहाँ से हम लोगों का इसको अंदर की तरफ खींचेंगे तो ये फोल्ड हो जाएगा। इसको जब हम लोग cycle फोल्ड करते हैं तो उस टाइम पे काम लगता है। तो इसको भी अभी कोई ज़रूरत है नहीं, इसको भी हम लोग साइड में रख देते हैं। तो तीसरा बॉक्स में क्या निकलता है, तीसरा बॉक्स में निकलता है हम लोगों को टूल्स और की रिंग। तो टूल्स के अंदर हम लोग क्या क्या मिला है, टूल्स के अंदर मिला है हम लोगों को नौ, आठ नौ वाली रेंज, आठ और दस वाली रेंज और चौदह पंद्रह वाली रेंज, और संग में मिला है मल्टी टूल किट। ये अपना चाबी वाली रिंग जो हम लोग है की रिंग बोलते हैं, तो वो निकला है दो पीस। तो इसको अभी साइड कर लेते हैं।
ये हम लोगों का जो मडगार्ड निकला था, ये मडगार्ड है, देख ही सकते हैं। चलिए अब cycle असेंबल कर लेते हैं। तो cycle असेंबल करने के लिए जो फोल्ड वाली cycle होती है तो इसकी हैंडल जो है थोड़ा सा अलग टाइप का होता है। तो हैंडल पे ऐसे घाट बना हुआ रहता है। घाट बोलिए या ढांचा बोलिए या आपको जिस भाषा में अच्छा लगे वैसे बोलिए। तो हम लोग जहाँ देख लेंगे जो हैंडल पे जो फोल्ड वाली सिस्टम जो होती है उस पर भी ऐसे ही घाट बना हुआ रहेगा। तो उस पर मिलाकर ही इसको बैठाना है। तो कहाँ कैसे आप देख ही सकते हैं, सामने से आपको दिखा दे रहे हैं। ऐसे उसके अंदर जो घाट बना हुआ था और हैंडल पे जो घाट बना हुआ है उसके अंदर ऐसे बराबर में फिट होकर के ही अंदर जाएगा। फिर हम लोग जो है क्विक रिलीज को चाप करके लॉक कर लेंगे इस तरीका से। चाप करके बढ़िया से लॉक कर लेंगे, उसके बाद ही फिर सीधा करेंगे। इसको सीधा करेंगे, जहाँ से हम लोगों का फोल्ड होता है यहाँ पर भी हम लोगों का एक लॉक होता है या क्विक रिलीज होता है, इसको भी हम लोग चाप करके बैठाएंगे। और एक फाइबर वाली लॉक होता है जो होल पर जा करके बैठ जाता है, उसको भी हम लोग लॉक कर लेंगे ताकि ये खुले नहीं। ये हम लोग समझ गए। अब दूसरी बार जो है हम लोग मडगार्ड लगा लें। मडगार्ड लगाने के लिए हम लोगों का जो हेडलाइट निकला था उसको हम लोग सही से एडजस्ट कर लेंगे। सही से एडजस्ट करने के बाद अब जो है हम लोग मडगार्ड के साथ बोल्ट के साथ अटैच करके हम लोग टाइट कर लेंगे। तो कैसे क्या करते हैं देखिए, पहले हम लोग उसको एडजस्ट किए, उसके बाद बोल्ट बैठाएं पहले हेडलाइट पे, उसके बाद मडगार्ड बैठाएं, उसके बाद ही बोल्ट को अंदर लिए, उसके बाद नट लगा करके उसको टाइट कर लेंगे। ऐसे जो आपका टूल किट लगा मिला था और उसी के मल्टी टूल लगाएंगे, एलेंकी फाइव एम एम बोल्ट और दस नंबर रेंज से हम लोग इसको टाइट कर लेंगे बढ़िया से। टाइट कर लेने के बाद अब फॉर्क पे ही आप देखिएगा मडगार्ड स्टिक लगाने का जगह होगा, तो उसका भी एलेंकी बोल्ट खोल लेंगे हम लोग फाइव एम एम एलेंकी से। उसके बाद फिर बोल्ट बैठा के हम लोग टाइट कर लेंगे बढ़िया से, एकदम बढ़िया से इसको टाइट करना है कि ताकि ये बाद में हिले नहीं, खुले नहीं, तो आप ही को फिर बाद में साउंड वगैरह मिलने का चांस रह सकता है। तो इसको बढ़िया से हम लोग टाइट कर लेंगे दोनों साइड। फिर जो है हम लोग सामने वाली व्हील बैठा लेंगे। तो व्हील बैठाने के लिए दोनों साइड का हम लोगों को नट और वॉशर पहले सबसे पहले खोल लेना है। खोलने के बाद हम लोग सामने से ऐसे उठाएंगे। उठाने के बाद फिर बढ़िया से आराम से देखते हुए रोटर के अंदर, रोटर जो है कैलिपर के अंदर चला जाए और एक्सेल जो है फॉर्क के अंदर चला जाए। फिर बैठा लिए। बैठा लेने के बाद अब देख सकते हैं सामने फॉर्क पे एक होल दिया हुआ है और लॉक वॉशर जो है उस होल पे फंसाने के बाद फिर हम लोग नट लगा लेंगे। नट लगा लेने के बाद इसको टाइट करेंगे। तो पहले दोनों साइड का हम लोग नट लगा लेते दोनों साइड का नट जो है हम लोग बढ़िया से जितना हो सके हाथ से हम लोग टाइट कर लेंगे। अब जो है उसी पे हम लोगों का देख ही सकते हैं यहाँ हम बढ़िया से हाथ से ही टाइट किए हैं। उसके बाद जो है अपना टूल किट में जो निकला था रेंज चौदह पंद्रह नंबर, तो पंद्रह नंबर रेंज से हम लोग बढ़िया से टाइट कर लेंगे। जैसे कि हम पहले ही बता चुके थे कि ये सस्पेंशन जो है लॉकआउट सस्पेंशन है, तो देख ही सकते हैं लॉकआउट वाले सस्पेंशन लॉक ओपन। तो आगे हम लोग फिटिंग जारी रखते हैं। तो देख ही सकते हैं राइट और लेफ्ट वाली पैडल, तो राइट वाली पैडल जो है अपना चेन व्हील साइड लगेगा। चेन व्हील साइड लगने के बाद ये राइट साइड ही टाइट होगा अपना। तो राइट साइड हम लोग हल्का हाथों से बैठा करके इसको टाइट कर लेंगे। फिर जो पंद्रह नंबर रेंज है उसी से टाइट होगा, तो पंद्रह नंबर रेंज से हम लोग बढ़िया से टाइट कर लेंगे। फिर अब लेफ्ट साइड वाली बारी, तो लेफ्ट साइड वाली जो है लेफ्ट साइड ही घूमेगा, तो लेफ्ट साइड घुराते हुए इसको हल्का हाथों से टाइट कर लेंगे पहले, फिर अपना रेंज बैठा करके इसको बढ़िया से टाइट कर लेंगे। अब बारी जो है सीट लगाने का, तो सीट हम लोग लगा लेंगे। पहले क्विक रिलीज जो है हम लोग ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद सीट पोस्ट डालेंगे। सीट पोस्ट अपना हाइट के हिसाब से डालिए। डालने के बाद फिर से जो है क्विक रिलीज वाली जो नट होता है उसको हम लोग टाइट कर लेंगे। इतना टाइट करेंगे कि हल्का हाथों से हम लोगों को टाइट लगे। उसके बाद क्विक रिलीज को चाप करके ऐसे बैठा लेंगे। इतना प्रेशर ज़रूरी है देना, नहीं तो हम लोगों का सीट पोस्ट घूमते रहेगा, सीट हमेशा ढीला रहेगा। तो इतना टाइट रखिए। तो ऑलमोस्ट हम लोग का cycle असेंबल हो चुका है। तो इसमें हमको दिखा है हैंडल थोड़ा सा टेढ़ा है, तो इसको सीधा कैसे करेंगे। सीधा करने के लिए पहले जिस तरीका से हम लोग लॉक किए थे उसी तरीका से हम लोग इसको खोल लेंगे। खोलने के बाद फिर हम लोगों को लगेगा सिक्स एम एम एलेंकी, जो कि बोल्ट जो है सिक्स एम एम वाली बोल्ट है, तो सिक्स एम एम एलेंकी लगेगा। तो इसको हम लोग ढीला कर लेंगे। ढीला हल्का करेंगे, ज़्यादा नहीं, ताकि ढक ना हो जाए और हल्का हाथों से घूर भी जाए, इतना ढीला करेंगे। देखिए ऐसे करके हम लोग जो है हल्का सा घुमा लेंगे। बस जिस तरफ आपको लगे कि सीधा करना उसी तरफ घुराने के बाद फिर टाइट करेंगे। टाइट हम लोग बहुत ज़्यादा ही टाइट करेंगे कि ये ढीला ना हो, तो हम लोग बढ़िया से इसको टाइट कर लेंगे। टाइट कर लेने के बाद जो है वापस से हम लोग उसी सेम जैसे तरीका अपनाए थे उसी तरीका से हम लोग क्विक रिलीज को लॉक करेंगे। लॉक करने के बाद फिर फाइबर वाली जो लॉक होता है उसको लॉक कर लेंगे। तो चलिए अब हम लोगों का ब्रेक चेक करने का बारी। ब्रेक हम लोग चेक कर लेंगे, व्हील घुमाएंगे और ब्रेक जो है हम लोग दबाते हुए चेक करते रहेंगे कि ब्रेक सही है कि नहीं। तो पीछे वाली व्हील तो असेंबल्ड होके ही आया था, तो पीछे वाली ब्रेक जो है वो ठीक है, इसीलिए उस पर हम लोग हाथ नहीं लगाएंगे। सामने वाली ब्रेक जो है प्रॉपर असेंबल होकर नहीं आया था, तो इसीलिए हम लोग सामने वाली ब्रेक एडजस्ट कर लेंगे। ब्रेक एडजस्ट करने के लिए तो वही तरीका है कि पहले तो हम लोग वायर को पूरा ढीला कर देंगे। ढीला कर लेने के बाद उसको टाइट कर लेंगे। ब्रेक को टाइट नहीं करेंगे, वायर जहाँ तक ढीला होता है वहाँ तक ढीला करके फिर टाइट कर लेंगे वायर को। फिर जो है एडजस्टर बोल्ट हम लोग ढीला कर लेंगे। एडजस्टर बोल्ट ढीला करेंगे तो हम लोग का कैलिपर जो है ढीला हो जाएगा। फिर अब क्या करेंगे हम लोग जो है, हम लोग पीछे साइड देखेंगे तो उधर फाइव एम एल की बोल्ट होगा, जिससे हम लोग पैड को अंदर धकेल सकते हैं, ब्रेक पैड को। ब्रेक पैड को टाइट करते हुए अंदर के तरफ़ धकेलेंगे जितना जा रहा है। इस पे ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम था नहीं, उतना ही प्रॉब्लम था कि इधर से ब्रेक पैड जो है अंदर तरफ़ था नहीं, तो इधर हम ब्रेक लीवर चापते हुए देख ले रहे कि हाँ इतना ज़रूरी है, तो ऐसे करके कर लेंगे। फिर हम लोग क्या करेंगे, वापस से ब्रेक प्रेस करके हम लोग एडजस्टर बोल्ट जो है टाइट कर लेंगे, फिर चेक कर लेंगे। सही है, आ, ब्रेक बन गया मेरा। और अगर आप लोगों को ब्रेक प्रॉपर देखना है किस तरीके से ब्रेक एडजस्टमेंट होता है, तो मेरा चैनल पे दिया हुआ है वीडियो, आप लोग जा कर के देख सकते हैं ब्रेक एडजस्टमेंट कैसे होता है। अगर इसी पे डाल देते हैं हम लोग वीडियो तो बहुत बड़ा हो जाता है। अब हम लोग जो है गियर एडजस्टमेंट कर लेंगे। गियर एडजस्टमेंट करने के लिए पहले तो हम लोग एक के बाद एक चढ़ा करके देख लेंगे गियर, उसके बाद फिर वापस से नीचे लेके आएँगे। वापस से नीचे ले आने के बाद हम लोगों का जो है नीचे उतरने में है जो दिक्कत है, तो वो जो है हम लोगों का स्क्रू वाली प्रॉब्लम है, जो हाई स्क्रू बहुत ज़्यादा टाइट है, इसीलिए हम लोग हाई स्क्रू को थोड़ा सा लूज़ कर देंगे तो हम लोगों का गियर एडजस्टमेंट हो जाएगा। इसमें कुछ ज़्यादा दिक्कत था नहीं, इसीलिए हम दिखाए नहीं है इस पर। बाकी अगर गियर एडजस्टमेंट वाली वीडियो आपको देखना वो भी मेरा चैनल पे आप लोगों को मिल जाएगा। तो ये हम फिर से वापस से चेक कर ले रहे। गियर जो हम लोग चेक करेंगे प्रॉपर तरीका से ही चेक करेंगे, एक के बाद एक स्टेप उठा करके। जो हम लोग गियर चेक हो चुका है तो हम लोग पूरा एकदम स्पीड से व्हील घुमा के देख लिए। देख लेने के बाद ये हम लोग अब दिखा रहे हैं ऑपरेटिंग वाली बात। तो ये बैटरी वाली की है, बैटरी वाली चाबी, तो इससे बैटरी अनलॉक भी होता है, इसी से ही आपका पावर ऑन ऑफ होता है। तो जैसे कि ये ऑन हो गया, ऑफ हो गया, ये बैटरी अनलॉक हो गया। इस पे जो मैंने सिर्फ असेंबलिंग वाली वीडियो दिया है, कैसे cycle फिटिंग होता है और पूरा इसका डिटेलिंग अगर आपको चाहिए कैसे क्या क्या फीचर्स है, उसके लिए मैं और वीडियो बना चुका हूँ, तो वो बहुत जल्द आपको मिल जाएगा।
तो चलिए ऑन करके देख लेते हैं। नीचे हम लोग बैटरी वाली चाबी से ऑन कर लिए हैं। अब यहाँ throttle वाली चाबी से हम लोग ऑन कर लेंगे। उसके बाद भी डिस्प्ले में लाइन आने के लिए हम लोगों को यहाँ पावर मोड वाली जो बटन है, पावर वाली बटन, इसको हम लोगों को दो से तीन सेकंड पकड़ के रखने होगा, तब जा कर के डिस्प्ले में आपको शो होगा सब कुछ। तो अब जो है यहाँ से हम लोग प्लस और माइनस वाली बटन जो दिया है, इस पर हम लोग कर सकते हैं कि आप पाँच मोड दिया हुआ है उसको कंट्रोल कर सकते हैं। तो अब जो है ज़ीरो पे हम कर दिए हैं, मोड तो कुछ लिया नहीं है। तो अब देखिए throttle पे दे रहे हैं तो मेरा cycle जो है चल नहीं रहा।
तो अब हम लोग प्लस वन करेंगे तो ही हम लोगों का जो है मोटर चलेगा। कोई ना कोई एक मोड पर डालने के बाद ही चलेगा। तो यह मैक्सिमम स्पीड आपको शो कर रहा है, ये आप देख सकते हैं। कोई ना कोई मोड पे आपको डाल लेने के बाद ही जो हम लोगों का cycle चलने लगेगा।
तो इस cycle पे जो है डिस्प्ले बहुत बढ़िया ही दिया है, जो कि मुझे बहुत अच्छा लगा है। तो चलिए हम लोग राइड लेके देख लेते हैं।
और आप लोगों को cycle से रिलेटेड कुछ भी अगर वीडियो चाहिए तो ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिए और क्या दिक्कत है उस पर कमेंट कीजिए, तो मैं उस पर एक वीडियो बना दूंगा। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिए।
ताकि मैं मोटिवेट होते रहूं और आप लोगों के लिए नया नया वीडियो लाते रहूं। पूरा वीडियो देखने के लिए thank you.